हेलो फ्रेंट्स, सिंपल एंट टेस्टी खाने में आप सभी का स्वागत है अचार हमारे बोजन में एहम भूली का निबाता है अगर किसी दिन सबजी, फीकी या कम स्वाद बनियों तो उसके स्वाद पूर्ती का सारा जिम्मा अचार को उठाना पड़ता है और यदि किसी दिन सबजी कम पड़ जाए तो उस सबजी की कमी पूर्ती की सारी जिम्मेदारी बेचारे अचार के नाजुक कंधों पर आ जाती है तो आज हम बनाएंगे मिर्च का तीखा चटपड़ा और जटपड़ से बनने वाला अचार मिर्चों को मैंने तीन चार बार अच्छी तरह दो लिया है अब इन्हें किसी साफ कपड़े पर सूखने के लिए रख देंगे मिर्चों को अच्छी तरह सुखा कर ही अचार डालना चाहिए वरना अचार खराब हो जाता है अब इनकी डड़ियों को अलग कर देंगे और जो मिर्चें खराब हैं उनको भी निकाल देंगे अब मिर्चों को बीज में से चीरा लगा कर रखते जाएंगे आप चाहें तो इसको गोल्ट टुकड़ों में भी काड़ सकते हैं सबी मिर्चों को मैंने चीरा लगा दिया है अब अचार डालना शुरू करते हैं सबसे पहले स्वादासर नमक अचार में नमक थोड़ा ज़्यादा डिलता है क्योंकि मिर्चे तिखी हैं इसलिए मिर्च बगहरा कुछ नहीं डालेंगे अगर आपकी मिर्चें कम तिखी हो तो आप थोड़ी मिर्च भी डाल सकते हैं लाल मिर्च अब इसमें यह आम के अचार का मसाला है इसको डालेंगे यह मेरे पास पिछले साल का आम के अचार का मसाला पड़ा था वही मैं डाल रही हूँ अब इसमें तोड़ा सा आम की अचार का तेल डालेंगे और इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे ली दिये अचार बनकर तयार है अगर आपको ये रस्पी अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देगा धन्यवाद